इंजीनियर हो तो youth competition book का नाम तो आप सभी ने सुने होंगे। अब सवाल ये उठता है कि क्या RRB JE के लिए सीबीटी वन के लिए youth competition book को प्रेफर करें, क्या सीबीटी टू के लिए youth competition book को प्रेफर करें, या दोनों के लिए youth competition book को प्रेफर करें। तो इसके लिए मैं सॉलिड इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए लेके आया हूं। जैसा कि आप सभी जानते हैं, आप सभी इंजीनियर हैं, एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं यदि, तो youth competition वर्ड ये सुने होंगे, उसकी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की जो बुक है उसका नाम भी आप सुने होंगे, चाहे वो एई के लिए हो चाहे जेई के लिए हो। अब मैं सबसे पहले बात करूंगा सीबीटी वन के लिए। तो सीबीटी वन में आप देख सकते हैं स्क्रीन में कि सीबीटी वन में टोटल नॉन टेक्निकल पार्ट है, मैथ्स है, जीके है, जीएस है एंड रीजनिंग है। तो क्या इसके लिए मैं youth competition की प्रीवियस ईयर बुक या लेटेस्ट मॉडल सॉल्व पेपर इनको सॉल्व करूं? देखो, मैं किसी बुक के खिलाफ नहीं हूं, ना किसी बुक का प्रचार प्रसार कर रहा हूं। मैं एज ए स्टूडेंट आपको बता रहा हूं सीबीटी वन के लिए आप चाहें तो प्रेफर ना करें। ऐसा क्यों कह रहा हूं? क्योंकि आप सीबीटी वन का सिलेबस देख सकते हैं, इसमें जो सिलेबस है वह एसएससी का ही सिलेबस है, जो कि एसएससी, सीजीएल, सीजी, सीएचएसएल में जो पूछा जाता है, इनके जो क्वेश्चन का लेवल रहता है वह भी वही रहता है एसएससी के लेवल का। तो अब एसएससी के लिए तो भाई बहुत सारी बुक्स हैं, बहुत सारे पब्लिकेशंस हैं, बहुत सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट हैं, और नॉन टेक्निकल वालों से आप पूछेंगे जो इनकी प्रिपरेशन कर रहे हैं वो youth competition को उतना ज़्यादा प्रेफर नहीं करते जितना कि टेक्निकल पढ़ने वाला बंदा youth competition की बुक को प्रेफर करता है। तो सीबीटी वन के लिए मैं तो यही बोलूंगा कि youth competition अगर आप ना भी लें तो सही रहेगा। उसकी जगह आप किसी अच्छे कोचिंग इंस्टीट्यूट, किसी अच्छे पब्लिकेशन की previous year book, model solve paper ले सकते हैं। देखिए, गलती तो हर बुक्स में होती है, कोई बुक हंड्रेड परसेंट परफेक्ट नहीं होती, लेकिन अदर पब्लिकेशंस की जो बुक हैं उनमें गलतियां बहुत कम हैं। क्यों? क्योंकि पूरा भारत नॉन टेक्निकल की प्रिपरेशन कर रहा है, इसलिए जो नॉन टेक्निकल की बुक्स हैं, चाहे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हो चाहे मॉडल सॉल्व पेपर हो, सारे एक्यूरेसी के साथ डिजाइन करने की कोशिश किया जाता है। अब मैं बात करता हूँ सीबीटी टू के लिए। सीबीटी टू में टेक्निकल सौ नंबर का है, लेकिन साथ में आप जो देख सकते हैं यहाँ पे कि नॉन टेक्निकल में भी आपका जीके आ रहा है, फिजिक्स केमिस्ट्री मतलब जनरल साइंस भी आ रहा है, कंप्यूटर एप्लीकेशंस भी आ रहा है, एनवायरमेंट एंड पॉल्यूशन कंट्रोल। तो सीबीटी टू के लिए मैं बात करूंगा कि आप youth competition book को प्रेफर करें। अब आप पूछेंगे क्यों? क्योंकि जो सौ नंबर टेक्निकल की बात करता हूं, जो कि सौ नंबर का है, उसके लिए तो आप प्रेफर करें। क्यों? पूरे आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख लेंगे, मॉडल सॉल्व पेपर देख लेंगे, वो पूरे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के आधार पर ही हैं। और टेक्निकल एग्जाम का यही खासियत है कि आते हैं तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही उठ के आते हैं, और इसमें पूरे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का एक भंडार रहता है। अब आप बोलेंगे कि youth competition के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करता हूं तो उसमें तीन मिनट लग जाते हैं, चार मिनट लग जाते हैं, कहीं कहीं पांच मिनट भी लग जाते हैं। तो पहले उन क्वेश्चंस को देख लो कि किस लेवल की एग्जामिनेशन के लिए आए हैं, किस एग्जाम में वो आए हैं, क्या वो आपको एसएससी के एग्जाम में देखने को मिले हैं, कि आप सीबीटी टू में देख सकते हैं। डेढ़ सौ नंबर के क्वेश्चन है, एक सौ बीस आपको, एक सौ बीस मिनट आपको दिए जाते हैं।
तो क्या आपको उस लेवल के क्वेश्चन दिए जाएंगे? ये कॉमन सेंस की बात है। तो इसमें वही क्वेश्चंस मैक्सिमम आने के चांसेस रहते हैं जो कि एसएससी जेई के लेवल के रहते हैं, क्योंकि उसमें भी आपको एक सौ, एक सौ बीस मिनट में दो सौ क्वेश्चन अटेम्प्ट करने रहते हैं। तो RRB JE CBT 2 के लिए मैं तो आपको टेक्निकल पोर्शन में आपको youth competition की ही प्रेफरेंस दूंगा, लेकिन स्पेशली CBT 2 के लिए youth competition book लॉन्च करता है जिसमें ऊपर के नॉन टेक्निकल पोर्शन भी कवर हो रहे हैं, इसको भी प्रेफर करने में कोई दो राह नहीं है। तो हाँ, बेशक आप CBT 2 के लिए youth competition book को प्रेफर करें। CBT 1 के लिए आप चाहें तो इसको नेग्लेक्ट कर सकते हैं। और अगर आपको कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर पिन करें, मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा उन डाउट को सॉल्व करने की। Thank you.